हाय फ्रेंड्स, आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं डॉक्टर सुबोध चंद सिंह को GSMP clinic and news channel के अंतर्गत। पिछले कई वीडियो में कुष्ठ रोगी के लिए हमने आपको हाइड्रोकोटाइल नाम का दवा हमने बताया था। हाइड्रोकोटाइल हमारा कई वीडियो में आप देख सकते हैं। ये लेप्रोसी, कुष्ठ रोग, सुनबहरी तथा आपको फाइलेरिया में भी बेहतरीन काम करता है। आज के खास वीडियो में एक ही परिवार में अगर एक, दो, तीन, चार व्यक्तियों को कुष्ठ रोग हो जाए तब आप क्या करेंगे? आपको कुछ भी हेडेक चिंता नहीं लेनी है। जैसे ही आपको पता चले कि आपको सुनबहरी कुष्ठ रोग हुआ है, उस समय से ही आप हाइड्रोकोटाइल का एक सीसी लाएं और ये आपको थर्टी दो सौ वन नेम में आपको मार्केट में आसानी से मिल जाता है। किसी भी डॉक्टर के सलाह से आप ले सकते हैं। ये आपको एक सीसी में सभी लोगों को यदि थर्टी पावर लाए हैं, यानी तीस पावर का, तो दो से चार बूंद दिन में तीन बार सभी लोगों को खिलाइए और सभी लोगों का बीमारी आगे बढ़ने से आपका रुक जाएगा। और इसमें थोड़ा सा हेल्दी खाना लें, आपको फल फ्रूट्स लेनी चाहिए और हरा हरा साग सब्जी आपको सब फायदा करता है। इसमें खाने में किसी भी तरह का परहेज नहीं करना पड़ता है, बल्कि बेहतरीन खाना ले, लेना रहता है। और इस तरह से आपको काजू, किशमिश, जो भी ड्राई फ्रूट्स आपको आया हुआ है, पिस्ता है, बादाम है, सब कुछ आपके लिए फ़ायदा करेगा। तो हाइड्रोकोटाइल के बदौलत आप अपने परिवार को ये बीमारी जो है बढ़ता है काफ़ी तेज़ी से, आप इसे रोकथाम कर सकते हैं। सरकारी दवा एमडीटी बहुत लोग खाते हैं तो उसका साइड इफेक्ट शरीर का काला होना, चेहरे का काला होना, जॉन्डिस हो जाना, पेशाब में जलन होना, आंखों से कम दिखाई देना, कई तरह के साइड इफेक्ट देखने को मिलता है, जो कि इस दवा में बिल्कुल ही नहीं है। जीरो साइड इफेक्ट है और इसे लेने में भी आसान है, किसी भी तरह का कोई साइड इफेक्ट नहीं है। तो यदि फैमिली में आपको ज़्यादा लोग लेप्रोसी हुए के शिकार हो गए हैं सुनबहरी का, तो अब ज़्यादा देरी न करें, इंतज़ार न करें, जल्दी से जल्दी आप सेवन करना शुरू कर दें। और आप जांच कराना चाहते हैं तो सरकारी अस्पताल में मुफ्त में आपको जांच उपलब्ध रहता है, मुफ्त में दवा मिलता है। लेकिन एमडीटी का दवा सबको सेट नहीं करता है और केवल रोकथाम ही करता है, बहुत लोगों को तो वो भी नहीं कर पाता है। उन लोगों के लिए हेनीमैन जर्मनी के जो वैज्ञानिक थे होम्योपैथी का, इसी टाइप के मरीज के लिए इस होम्योपैथिक दवा का उन्होंने निर्माण किया ताकि बिना साइड इफेक्ट किए और ये मरीज का बीमारी है वो जड़ से ख़त्म कर दे। यदि आप चाहते हैं कि लेप्रोसी कुष्ठ रोग जड़ से ख़त्म हो जाए तो आज से ही आप किसी भी डॉक्टर के सलाह से आप हाइड्रोकोटाइल दवा आप ले सकते हैं। यदि आप कुष्ठ रोग के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारा WhatsApp number nine eight zero one seven five seven five three three यानी नौ सौ अस्सी सत्रह सौ संतावन पाँच सौ तैंतीस पर आप अपनी समस्या को भेज सकते हैं। कुष्ठ रोग में आपको कुछ भी नहीं करना है। इसमें चमड़ा सुन हो जाता है, हाथ पांव का उंगली टेढ़ा होने लगता है। ये हाथ पांव का उंगली बिल्कुल आपका मुड़ने लगेगा, टेढ़ा होने लगेगा ये और ये आँखों का जो रोशनी है कम होता है और नेल जो है नाखून है धीरे धीरे आपका काला पड़ने लगता है और झड़ने लगता है। घाव जो बन जाएगा आपको ठीक जल्दी नहीं होगा और आपको धूप से आपको बचानी चाहिए, धूप भी आपको हानि करता है। बहुत लोगों को चमड़ा जब सुन हो जाता है उन्हें समझ में नहीं आता है कि उनको कौन सी बीमारी हुआ है, उस पर आप जलाना शुरू कर देते हैं टेस्ट के लिए कि क्या हुआ है। जब जलाते हैं तो उसके बाद घाव बन जाता है तो जल्दी ठीक नहीं होता है। हमें कई ऐसे मरीज मिले हुए हैं। यदि आपको ऐसे सुनबहरी है तो कभी भी उसे आग से न जलाएं, इसे आपको काफ़ी नुकसान पहुंच सकता है। और कटने फटने से आप हमेशा बचाएं, ताकि यदि आपका त्वचा कटता है तो आपका घाव जल्दी भरेगा ही नहीं, इसलिए बचाना इसका आपको महत्वपूर्ण चीज़ है। और इसमें खान पान दुरुस्त कर लेनी चाहिए। होटल का खाना कभी कभार लें, रेगुलर खाने से आपका कुपोषण का शिकार हो, आप हो जाएंगे और इस तरह से आपको कुष्ठ रोग होने का डर रहता है। चमड़ा मोटा होने लगे और रंग बदलने लगे और आपको झंझनाहट रहने लगे, कमजोरी रहने लगे, थकान रहने लगे तो आपको समझिए कि लेप्रोसी हो चुका है। चमड़ा जहाँ सुन है वहाँ पर पिन चिट्टी काट के आप देख सकते हैं, अल्पिन हला कर दे सकते हैं। यदि चेहरे में आपको त्वचा में यदि आपको कुष्ठ रोग का लक्षण दिखाई देता है तो वहाँ पर पिन अल्पिन कुछ भी आप फैलाएंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा। इस तरह से घर बैठे जहाँ पर आपको लगता है कि सुनबहरी है वहाँ पर कलम हलाइए और चिट्टी काटिए या पिन हलाइए, आपको बिल्कुल समझ में नहीं आएगा। तो आप समझ लीजिए कि आप लेप्रोसी का शिकार हो चुके हैं और इसका ट्रीटमेंट आपको होम्योपैथ में बेस्ट मिलेगा और इसे होम्योपैथिक दवा से बिल्कुल आपका जड़ मूल से ख़त्म हो जाता है। कुष्ठ संबंधी बीमारी में आपको किसी भी तरह का परेशानी क्यों ना हो, व्हाट्सएप ज़रूर कीजिए। और एमडीटी के दवा से यदि आपको फ़ायदा नहीं मिला है तो आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि होम्योपैथिक दवा लेने से आपको किसी भी तरह का साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है और बीमारी 100% ठीक हो जाता है। और जर्मनी के जो वैज्ञानिक हेनीमैन साहब थे, आज पूरा दवा उनका दुनिया में, उनका रिसर्च किया हुआ दवा दुनिया में चल रहा है और करोड़ों लोग इसे हर प्रकार के बीमारी में आपको उन्हें फ़ायदा मिल रहा है, वो भी बिना साइड इफ़ेक्ट का। लेने में किसी भी तरह का दिक्कत नहीं है, आराम से आप लंबा समय तक भी लेते हैं तो शरीर पर इसका कोई साइड इफ़ेक्ट देखने को नहीं मिलता है। तो यदि एक ही घर में बहुत ज़्यादा लोग एक दो चार पाँच की संख्या में है, हमें तो पहले मालूम नहीं था, लेकिन अब आ रहे हैं, एक ही घर में तीन तीन चार चार सदस्यों को ये लेप्रोसी की बीमारी लग चुकी है, उस कंडीशन में उन लोगों को क्या करनी चाहिए, तो सबको हाइड्रोकोटाइल दवा आपको देनी शुरू कर देनी चाहिए ताकि बीमारी आगे बढ़ने से रुक जाए। मैं आशा करता हूं कि आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। इसी के साथ मैं आपसे विदा लेना चाहता हूं। नमस्कार, आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत। अगले वीडियो का इंतज़ार कीजिए। एक से बढ़कर एक बीमारी पर हम अपनी जानकारी को लाते रहते हैं और उससे आपको फ़ायदा मिलता रहता है।